हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा DSP US treasury FOF direct growth NFO के बारे में, यानी कि आज जो NFO आया हुआ है उसके बारे में हम लोग कंप्लीट बात करेंगे। तो इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इनका इस NFO का लॉन्च डेट कब है, इन डेट कब है, अलॉटमेंट डेट कब होगा, एनएवी क्या है, इसका एक्सपेंस रेशियो, एग्जिट लोड, साथ ही साथ हम लोग इसका फंडामेंटल के बारे में कंप्लीट बात करेंगे। यदि आप डेली इस तरीके का NFO या फिर आईपीओ का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम अपने यूट्यूब चैनल पे सिर्फ इस चैनल पे NFO और आईपीओ के रिगार्डिंग वीडियो अपलोड करते हैं। तो बात करते हैं, ये म्यूचुअल फंड काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड रहने वाला है। इसका जो लॉन्च डेट है, इसका लॉन्च डेट है 7 मार्च 2024 को और इन डेट है 13 मार्च 2024 को। इसका अलॉटमेंट डेट है 18 मार्च 2024 को। ये म्यूचुअल फंड आपका जो NFO से म्यूचुअल फंड में अलॉटमेंट कर दिया जाएगा और आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है 10 रुपया। बात करते हैं इसकी एक्सपेंस रेशियो का, तो इसका एक्सपेंस रेशियो नील है। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं तो इसमें किसी प्रकार का एग्जिट लोड नहीं लगेगा, आप किसी भी टाइम अपना पैसा इससे निकाल सकते हैं। इसकी स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। अब इसके अंदर मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करते हैं तो मिनिमम लमसम जो सेट किया गया है वो एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम एसआईपी आप इसमें एक सौ का सेट किया हुआ है। इसके बारे में कुछ हम लोग बेसिक नॉलेज देखते हैं तो DSP mutual fund total assist में इंडिया पे नंबर 10 में रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 16 दिसंबर 1996 को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख छियासी सॉरी एक लाख छियालीस हजार तैंतीस करोड़ का। अब इसके बारे में थोड़ा सा और नॉलेज देखते हैं तो DSP US treasury FOF direct growth NFO, ये एक डीएसपी जो कि लॉन्च किया गया है dsp mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 16 दिसंबर 1996 को। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख छियालीस हजार चौंतीस करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है दस रुपया। बात करते हैं DSP US treasury FOF direct growth, ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड रहने वाला है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी एक सौ रुपये का सेट किया गया है। अब हम लोग बात करते हैं क्या हम लोग इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट करना कितना सेफ रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ एक पॉइंट आपको दिया गया है, ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड रहने वाला है। तो मेरे हिसाब से आप इसमें थोड़ा सा टाइम लीजिए, इस म्यूचुअल फंड को अलॉटमेंट होने दीजिए, उसके बाद 2-3 महीने 6 महीने आप इसका परफॉर्मेंस देखिए, उसके बाद ही आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट कीजिए। अगर आप फिर भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लें, क्योंकि हम एक सेमी रजिस्टर्ड व्यक्ति नहीं है। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।